आज की खेल की दुनिया को हैरान करके रख देने वाला मैच फिक्सिंग का मुद्दा अब एक और नई दौर पर पहुँच गया है क्रिकेट के प्रमुख खिलारी प्रशाथ वर्मा का मैच फिक्सिंग में संबंद है ये जानकर उनके प्रशन सिकों में गर्मा गर्मी है ये क्या कर दिया भाई तुम ने पैसो के लिए करणों लोगों के भरोसे को दाओं पर लगा दिया है तुम मेरी एक छोटी सी गलती की वज़़े से मुझे पिछले तीन सालों से ब्लैक मैल कर रहे हो मुझे एक मैच फिक्सर बना दिया है चोटी सी गलती कहा है तुम शराब के नशे में किसी मामली लड़की के साथ नहीं डॉन डिशी वर्दन की वाइफ के साथ थे अगर ये बात उसे पता चली न तो तेरी लाश भी नहीं मिलेगी मेरे पास अपनी जान देने के सिवा कुछ भी नहीं बचा है बीसी सी आई ने प्रशांत वर्मा पर आज इवन प्रतिबन लगाने के सजा की घोशना की है भारत को कई अवस्मार्णिय जीत दिलाने वाले युवा खिलारी पर देश की जनता देश से गदारी करने के लिए उस पे आक्रोश जता रही है प्रशांत वर्मा की आत्महत्या के पीछे कई बाते हो रही है पुलिस का कहना ये भी है कि इसके पीछे किसी अंजान आदमी का हाथ हो सकता है पिछले 6 मैने में शेहर के 4 प्रमुख विक्तियों की सुसाइट के कान मौत हुई है इन सभी सुसाइट के पीछे असली करन कुछ और ऐसा शक हो रहा है आपका क्या कहना है सर सब कुछ अनलाइज करने के बाद विकेम टू ए कंक्लूजिजन दैट दिस इस प्योरली अन आक्ट आफ अफ प्रोफेशनल ब्लैक मेलर आकर वो हाई कौन सर मुझे पता नहीं सच बहुत दिनों तक खामोश नहीं रहता सामने जरूर आएगा और उसके बाद वो बचेगा नहीं यह स्टेटमेंट नहीं है उसके लिए वार्निंग है उसके लिए वार्निंग है ओहो डाट एक्दम हीरो की जैसे दिख रहे हैं सुपब चुप रहा है हेलो टीवी बहुत देख लिया अपनी बेटी का है में में स्टेक शट दिखने में तो बच्ची है लेकिन बात्रूम में कपड़े बदलते वक्त देखना चाहिए उसे बहुत खुपसूरत बेटी पैदा की है कुछ नहीं कुछ नहीं बात्रूम की बाते बेडरूम में अच्छी लगती हैं कौन हो तुम क्रिकेटर परशांत वर्मा के बारे में जो रिपोर्ट तुमने बनाई है उसके पेज 14 पैरा 3 में तुमने जिस सेंटेंस को अंडरलाइन किया है उन आत्महत्याओं की मिस्टरी के पीछे मैं ही हूँ मेहनत करने पर जो पसीन आता है उसे पोचो तो साफ हो सकता है लेकिन जो डर से आए वो कभी साफ नहीं होता एसी 25 पर है 18 पर कर तो पसीना कम हो जाएगा हे कहा हो तुम हलो आफिसर मैं हवा हूँ हवा कहीं भी आ सकती है रिसेंटली तेरी बेटी के बात्रूम में आई थी अब तेरे बेट्रूम में आ रही है तुम्हें क्या चाहिए पहला फाइल क्लोज करो दूसरा जब भी कॉल करू उसे अटेंड करना मुझे नहीं पता कि तु कौन है लेकिन किसी ने किसी दिन किसी के हाथ जरूर पड़ेगा उसकी भी कोई वीकने सोगी सबकी जिन्दगी में कुछ चीज़े होती है जो किसी को पता नहीं लगनी चाहिए उन्हें कैच करना और कैश में बदलना दाट्स माइ बिसनेस मैं ब्रदर इस ग्रेट मैं उसकी तरह बनना चाहता हूं मगर समझ में नहीं आता कि क्या करूं सब दिखता है चांड सागुल चेहरा सब दिखता है अब टिखाए देता ना तुम्हारी कजरारी आंखें गुलाबी गुलाबी होट और यह चांड सा गोल चेहरा सब दिखता है ज्यादा बत्तम ही सिखी ना तो पुलिस को कॉल करके अंदर करवा दूंगी अप्पू दादा नाम है मेरा अगर मैं चाहू ना तो दाउद को भी आला के खड़ा कर सकता हूं को याद लागा के तो दिखा है लड़की को इस तरह चेहना बहुत ही परिशान कर रहा है कोई बात नहीं आप थोड़ा साइड हो जाई है मैं डील करता हूं जो मुझसे डील करने आता हूं वीलचेर पे जाता है चल निकाल चुप चाप इस लड़की को सौरी बोलते अप्पू और सौरी बोलेगा किट्टू सौरी बुलवाने तक छोड़ता नहीं ही रोपंति दिखा रहा है रोको उसे रोको उसे प्लीज रोको उसे यार प्लीज शायद उसे कुट्टों से डर लगता है छोड़ दीजे इसे प्लीज बोलेगा कि बोलेगा के रहा है रहा है रहा है जूप हो जाओ बीटाव आजाएगा आजाएगा मैं अपने जॉनी के बिनने नहीं जिद सकती दाडी आपने प्रोल लेखर आजाए अलो भॉबोई कव बॉइयो बॉइयो आवास तो हमारे जॉनी की आवास है उसे हमने किडनाप किया है तुको किडनेप करने के दिन आ गए है यही हमार पर तो केड़ने ऎपर करके पैसे मघत अच्छा नहीं है अगar नहीं चाहिए किसुछ बटने तो खरीद हेटा था क्या हुआ जी सोचा था कि लड़कियां ही अनसेफ हैं लेकिन यहां तो लोग कुट्तों को भी नहीं छोड़ते हैं क्या शोके कुट्ता का है यार उसके घर पर छोड़ दिया है लड़कियां और शराब एक जैसी होती है यार किसे थोड़ा सा कॉंसेंट्रेट करते ही कनेक्ट हो जाती है जिन्दगी भर खाने पीने का ज्यादा सोचने का नहीं एश करनेगा अगर यह प्रैण नहीं तो दूसरा तो पैक पीकर घर जाओ टेंशन नहीं तो हेल्थ अच्छ अगर लवर नहीं है यह कोई ग्रेट फिलोसफर हैं हालो हलो कौन वोल्रय ओ हलो हलो एंगम्रेक्स क्रेड़ पढनने वाली जल्दी साब करो सबकोच रेड दालने से पहले रेड के लिए कहां जा रहें यह कभी नहीं पूछना चाहिए यादे सुर्ष फॉलो देप्रोटक कि गयाने पहन के क्या करेगी डाल दे है कि सब कुछ सीज़ करके हेड़ कॉर्टर में भीज़ दो कि आया माधित्य नाराइड कमिशनर अफ इंकम टेक्स आपको फोन में नहीं किया था है एक घंटे में आपके घर पे इंकम पस्तिवेट बढ़ने वाली है प्रवचन यूट्यूब पर अप्लोड करो तु व्यूज लाखों में होते हैं निमासी बाबा के लगते बड़े बड़े टेंट है ये भूमी पर भगवान के एजेंट है सब हाथ के लकीरे देखकर भविश्य बताते हैं लेकिन बाबा स्टोरी लाइन जुनकर उस सिरेमा का फ्यूचर बताते हैं सीन अच्छे होने चाहिए मेरे लाश्ट फिटी कहानी भी आपको अच्छी लगी थी लेकिन वो हिट नहीं हुई नहीं करना, उन्हें, आनुघ्रः करना है प्रेम के विशे में, प्रेमाभिशेक सिने मं, बारवे रिल में, 48 साइड में स्वामी जी ने कहा है देखो, सिर्फ एक ही तरफ देखो दूसरी तरफ देखने की कोशिश मत करो, नहीं सह पाओगे इसी निए हमें प्यार सिर्फ एक ही तरफ देख कर करना चाहिए बाबा के प्रवजन तो अद्भूत ही है बाबा की लीला महान है बाबा जैने मासी बाबा बाबा, आजकल मेरी जिंदगी बहुत ही बेकार हो गई है दुर भागे मेरी आसपास वाइफाई की तरह घुमता रहता है एक भी शब्द मोलता हूं तो ऐसा लगता है कि जैसे कुट्टे की जिंदगी हो गई बाबा, आपको तो पास, प्रेजन, फ्यूचर सब पता रहता है जब तक ये बाबा तुम्हारे साथ है, तुम्हें कोई कुछ नहीं कर सकता यार, मुझे इस कुट्टे को देख के लग रहा है कि हम जितना मांगेंगे उतना देखा मेरी बात प्यकीन कर यार, प्लीज यार, उस जिक्कु भाई का आधा करजा उतर जाएगा यारे, तुझसे पहले भी कहा था, हम जितना कम पैसा पूछेंगे उतना सेफ होगा हलो, कहा हो तुम लोग भाई आप ये बताओ, पैसे कब दे रहा है वही काम कर रहे हैं, दो दिन में ब्याज के साथ मूल भी, आधा चुका देंगे वह सब ठीक है, पहले ये बताओ, कहा है वह हम, हम अमरावती जा रहे थे, लेकिन अब कुनूर में है कुनूर से राइट में देख़रा अब तेरी अब निकल, अरे बाताओ अब अब लोग अब लोग अब अब टैका अब जाए उसने क्या कहा उसने क्या कहा सुनाए ने दिया भाई तो रुक्तियों क्या मैंने जो खाऊ उसनाए दिया ना चल भागो है जुटा है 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 फप्तो नहीं भागों भगां, भागां हजड़ो, हमाँ क्यों रहे काफी दिनों से दिखाई नहीं दिया पैसे लेने के बाद एक बार तो मिलना चाहिए था ना इसलिए अकाउंट नमबर मैसेज कर दीजिए जैसे जैसे पैसे आएंगे हम दे देंगे हमारे आदमी आ है ना ओने दे सकते हो जब नहीं होती तब आ रहें पास सकते ह्लिए हम थोड़य थोड़ historie मीं update अपका जलिए और पता है कितने लोग आप से प्यार कृते मतलब तेरे पास एक लड़की आई और बोली भाई से प्यार करती है थोड़े दिन पहले एक लड़की आकर तुम भाई को जानते हो ना मुझे उनसे मिलना है ऐसा कह रही थी इसमें भाई क्या है आप मेरे भाई है उसके नहीं उसके तु कुछ और है ओ ऐसी बात है यह भाई उसके सामने गुटनों की बल बैट कर बाहे पहला कर मैंने कहा आई लव यू उस लड़की ने क्या कहा वो मर गई बेचारी कर दो है कि हर्ट अटेक से क्या तुम्हें कैसे पता तुम्हारा चेहरा है है ऐसा मेरी भी एक लव स्टोरी यह भई इसलिए आपके इमोशन पहचानगे तेरी भी लव स्टोरी है मेरी प्रेम कहानी भी इसी जगह से स्टार्ट हुई थी भईया पहली बार उस लड़की को आपके वज़े से देखा था मैं समझाने बता अब बताऊंगा लेकिन आपको मुझे थोड़ा टाइम देना पड़े अगर स्टोरी अच्छी लगी तो टाइम दोंगा अगर अच्छी नहीं लगी तो तेरी किड्डी निकाल लोंगा ठीक है भाई अगर कल हमारी कार कंपणी बहुत सक्सेस्फुल होकर टाटा टॉयटा की कॉंपटिशन में आ जाए ना तो भी हमें ऐसे मिलकर रहना है तो यह बाद में देख लेंगे पर दाल के लिए टमाटर कंपड़ेंगे जाके लेकिए अब देख लेना टागेट अकल तुमाटर को यह पूँचान कितना है नव 1200 ऑपना तागेट रीच होने के लिए और कितना चाहिए टमाटर के लिए तोईटा के लिए तोईटा के लिए पूछना निया अब गधे सपने तो थोड़े कॉस्टली देख सकता है ना किसी हीरोईन को भी डेट पर धाबे पर ले गया होगा कंजूस कहीं का येस केर केर नहीं होता अब है कार केर हेलो हेलो टू-3-4-5 कार रेडियो हो गई है वन सेकंड हा टू-3-4-5 कार दो-3 घंटे लगेंगे बोल दो एक घंटे में हो जाएगी में जुपिटुर होटेल में हूँ बहां पारकिंग लॉट में कार पार करके कीज उपर लाकर दीजी ओके शूर मैडम आपका नाम क्या सेप करूं चाहे कुछ भी कहो फोन में लड़कियों के आवाज बहुत ही अच्छी लगती है अपने बारे में जे बज रहे वैसे भी शाम को मुझे दिखाई हैं देता अब इन्हें कैसे मैनेज करूं क्या हुआ तूने तो कहा था कि पांच बजे बस्टॉप पे आएगा साड़े पांच बज रहे हैं उसकी घड़ी बंद होगी बाई या जाएगा बाई मतलब उसका किड़ लेप करन मैं तुम्हें दस सालों से कह रहा हूँ सुबा फोन करने के लिए तुम संसेट के बाद फोन करती हो मुझे दिन में ही मिलना अच्छा लगता है कल सुबा आता हूँ तुमसे मिलने ठीक है यह फोन की कहानी क्या है बाई रोज इसे समय फोन आता है उसके बाद आप रोते हो भाई मैं और पारुख प्यार करते थे हमारी जाधी कमरत रात में रखा गया था मैं नहीं गया जो गया वह नाइट वाच्मन था वो शुबा बाहर नहीं निकलता तस सालों से इसे ही मामला पॉस्टट पॉर्ण हो रहा है आप रात को बाहर क्यों निकलते हो भाई मेरे और तू देख लेगा मैं तो नहीं देख सकता है अरे अरे देख भारिश हो रही है और कब तक बेट करेंगे अरे वह उसे तो टेप आन किया है बारीश होगी तुमुझे दिखेगा नहीं क्या मुझे अंदर समझ के रखा है अभी यहां से निकल टेप आफ कर और गाड़ी स्टा वाला है क्या बाई आपको जबाब नहीं फोटो देखे बिना पेचान लिया रेड टिशट वाला यह बाई अश्केल तो धोती वाले भी पेंट शर्ट ही पहनते हैं हम जाकर उसे लाते हैं आप कार गुमाऊंगो तो नहीं किसको ठोक दो ए रुक रुक क्या समझ रखा मु माई एक्शन पर उतरते हैं तो टार्गेट कर सिवा ट्रैफिक भी ने दिखता बाई अरे ठक्कर मत मारो डारेक्शन चिंज हो रहा है ए पब्लिक में नहीं तो फिर प्राइविट में चले क्या है क्या कर रहा है यार अब भी वेट कर रहा हूं पसका पता निक कब आईगी औरेंज हां मुझने इसको बोल दिया था ये भी औरेंज बहाई हैं क्या वसूली पर गए हैं पहागल बीना सिक्यूर्टी के करजा देना और अकेले सडकों पर घुमना इतनी बार माना किया है कि ऐसा मत क्या करो अरे मैंने किसे कहा था आप किसे लेकर आ गए इस फोटो में और इस नड़के में कोई फड़क नहीं है क्या थोड़ी दिर में जग्गु भाई आएंगे उन्हें ये बात मालुम चलेगी ना तो फिर समझ लेजी हम सब की वॉट लग गई भाई प्लीज भाई आप ही फोन रिचाज करने बाहर आए तो पीछे से मार दिया वो तो अच्छा होँआ मेरा सिर नहीं पूटा है पहले इसका मुह बंद करो इसकी फैमिली को फोन कर और धमकी दे कि अगर लाग रुपे नहीं मिले तो मार देंगे वो लोग लाग रुपे देंगे और भाई से हो निकाल रहे है तुरे बाप का नाम क्या है वो कहा रहता है उसका नंबर दे अभी मेरा कोई नहीं है तीन दोस्त है बस उन्हें पर टिफिन डिनर मुश्किल से मिलता है इसलिए मुझसे आपका कोई फाइदा नहीं होगा मुझे यहां से जाने दीजी जवान लड़के हो है तूने का कि गर्टेन नहीं है तो फिर जानन आम किसका है जानू मेरी लवर नहीं है उस लड़की का जानकी है शौ्ट के हलो तुम अब तक नहीं है तुमारी यह एक सह देन King ça करे हूं कब रहे हो किस बोला? किस बोला है.. ऐलो कितनी देर वेट कर हुचल्ते आओ ना.. इस लड़के की गलसर्णन का दिल तो किस के लिए धक्त कर रहा है.. बढ़ी ए कि मातरा.. बहुत देर तक एक दूसरे को चुमते रहना.. जो.. सुन तुझे एक बात बोलता हूँ तेरे बॉइफरेंड को मैंने किड्नाइप कर लिया है तू लाख रुपे देगी तब हम इसे छोड़ेंगे और अगर नहीं दिया तो समझ ले यह खलास हां हां पैसा दे और इसे लिखकर जा अब तेरे हाथ में इसकी जिन्दगी है एड्रेस लिख ले अमीर पेट ओल्ड बंगलू हां चलो बाए तुम लोग फैन का सुछ दबा कर लाइट कर जलने का वेट क्यू कर रहे हो यह नहीं होगा उस लड़की का और मेरा कोई संबन नह लड़की अब क्या फोन आपने किया था अब देख रहे हैं क्या दिखती है बाई हाँ देखा एकिन थोड़ा फीका है जा बाई कितनी तो लाल है यह ए लाल तेरे लिए होगी मेरे लिए नहीं है लोग इसकीज मी यह पैसे लेकर उसे छोड़ दीजे दिखने में तो तुम इतनी अमीर लगती हो इतनी खुबसूरत हो लेकिन प्यार करने के वो टबोरी मिला था वाट मैंने उसका चेहरा भी नहीं देखा इसने बिना किसी जान पहचान के लाक रुपे दे दिया यह जरूर अमीर होगी इसे पकड़के इसके बाप को फोन करेंगे ना तो लाक क्या दस लाक रुपे मिलेंगे एक्स्ट्यूज मी आपका भी जवाब नहीं भाई क्या जबरदस्त आइडिया दिया आपने भाई वो लड़की आई इसलिए बच गया नहीं तो जिग्गु भाई तेरी हड़ी पसली एक कर देता यह क्या यह खुच से बात कर रहा है सिग्रेट कि पी होगे कॉमन सेंस नहीं लेकिन कर्ट सी तो है जला ले कि इतनी दर कर रहा है जल्दी कर मल गया मैं अरे मैं कहा मार रहा हूं वो मुझे मार रहा है मैंने उससे ही कहा था पकड़ो उसे पकड़ो कर दो प्योट स्क्थाफ। हुआ है हेलो, हेलो, आपने ये क्या कर दिया, उन्होंने पैसे क्या मांग लिए आप से, तो आपने रिस्क उठा कर लाख रुपे दे भी दिये, ऐसी बात नहीं है, कभी-कभी दुनिया भर के पैसों से भी एक जान नहीं बचाई जा सकती, ऐसे में लाख रुपेों के लिए एक जान आटो कार कर लेकर आईएगा ठेक्ट कर पता चला लड़की सुन्दर है लेकिन जब उसका देल देखा तो पता चला उसका मन भी उतना ही सुन्दर है नेक्स्ट डे कार डिलीबरी के लिए कॉल किया तो उसने कॉल जाने के लिए कहा है यह ठीक है अरे सुपर ज़क्यों की बहार है वह रही है यह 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 मूनलाइट में में देखर सुचा था सुन्दर है डेलाइट में ओर बेस उन्दर लग रही है हाए हाँगा ये बालू ये बॉब जी और वो अपने गाउं से और लोगों को भी बुला लेते हैं भाई तुम्हें थोड़ा गुस्टा जादे ही आता है भाई कहा मतलब ये फेस देखर कंफ्यूज हो गया है प्लास से हरी हो ना नहीं स्टेज शो करके आ रहे हैं ये तबला बजाती है औ सब्सक्राइब करेंगी धक्का मार कर लाए हो चला कर लाए है तो फिर टेस्ट ड्राइब क्यों टाइम पास के लिए मतलब आपके कार का एंजिन बहुत स्मूथ है और कौन सा यूज करती है बता देंगी तो अपने कस्टमोंस को वही रेकमेंड करूंगा नावरतन है रॉ क्लास का टाइम हो रहा है कीज देंगे थैंक यू भाई भगवान की मरिज़े से एक बार मिले थे लेकिन अब दुबारा कब मुलाकात होगी यह नहीं पता पहली बार तो भगवान मिला देते है यार दूसरी बार हमें खुद कोशिश करनी बढ़ते है शाम तक उस लड़क है सच में कहां क्या हुआ कि कॉले से आते वगत कार खराब होगी कारबोरेटर खराब होगा हां मतलब उस दिन एंजीन प्रॉबलम आई थी ना तो अब कारबोरेटर प्रॉबलम आईगी इसका यह मतलब था ओ आप एक गंटा रिलेक्स कीजिए ना कार अब अभी रिपेर क में काम किया है आपको बहुत अच्छे से हंडल करेंगे आप इस सब की टेंचर मतलिजिए आप तो बस कॉफी शॉप पे कॉफी पीजिए आप पीते रहेगा यह बुलता रहेगा इतने में तो हम गारी ठीक भी कर देंगे आपका कोई बॉइफरेंड है क्या चार है मेरे बॉइज के बॉइफरेंड होना तो कॉमन चीज है इसलिए इन्हें पूछ रहा था वैसे यह इन्फरमिशन तो मैं चाहिए क्यों मतलब बॉइफरेंड की भी तो कार होगी ना उन्हें भी हमारे गैरेज में लाने को कही है अच्छा कवर किया अपके पापा क्या करते हैं सबजी मंडी में सबजी बेषते हैं तुम क्यों पोच रहे ओ ईंपके समाइल बहुत अच्छी है बिस्किट खाओगे नहीं आप खाई क्लास टॉपर है ना आपको कैसे पता आपकी तरह साइलेंट रहने वाली लड़कियां अच्छे से पढ़ती हैं क्रीम बिस्कुट चाहिए वन सेकंड जिस गाड़ी में सालेंसर ना हो ऐसी गाड़ी को सहन करना बहुत मुश्किल हो जाता है अगर इस बार आवाज करें तो उसके पूरजे तोड़ देना बाई एक्चली एक गंड़ा हो गया है तो चलते हैं क्या एक गंड़ा हो गया आपसे बात करते हुवे वक्का पता ही नहीं चला वेटार बिस्कुट पुराने हो गये हैं अगली बार बदल देना क्या बोलता है अब तक तो पटाली आओगा ना आपकी का ठीक होगी क्या रे कुछ काम बना किया कहा यार वो कबाब में हट्टी बेन के बैठी थी थी ना तु टेंशन मतले किसी ने किसी दिनी कार ली के अपनी गाराज में आएगी ना तो ब्रेक निकाल देंगी इसले मैं प प्रोब्लम कहा है पता हो ना चाहए जिटना बड़ा एक्स्पर्ट हो लोगे बताना घलत है इक परिसो एक बार कल एक बार में आज फिर खराब होगी आप सी गराज में लाने सब्सक्राइब करने के लिए रमांस करने के लिए और मुवी इसा ही होती है यार तभी तो टचिंग होती है अधि इस अधिन है कि अधिन मुवी खतम उने के बाद बताए बिना ही चली गई बहुत डर गई थी क्या हूँ मुझे ऐसी हॉरर कॉमेडी मुवी बहुत पसंद है और आपको मुझे भी स्क्रीन पर हॉरर और उसे देखते वक्त आपने जो कॉमेडी की दोनों अच्छे थे वैसे प्रॉब्लम क्या है? क्लच लॉक हो गया है ऐसा कैसे हो गया? लॉक तो गेर होना चाहिए रहा फ्रेंड्स आप दस मिनिट अंदर बढ़िए मैं कार्ठी कर क्या था आप लोग ग्रेजुएट्स हैं? कॉलेज में मेकेनिकल इंजिनियर्स हैं लीज पर ये गैरिज चलाते हैं मतलब आपकी कॉलेज से फ्रेंड्शिप हैं? उससे भी पहले से कॉफी शेहर के बार जो अनाथाले है न, वो हमारा ही है वाव, आप लोग ने बनाया? नहीं, हम वहाँ बड़े हुए वाव, सॉरी डैडी हमें शाहिए ऐसा ही करते हैं आज लेट क्यों आया? डैडी से जगडा हो गया यार किटू, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है यार बलॉक हो गया शाहिद, एक बार दिखना सरा बाई बाई बटा वो कौन है? सनी नाम है उसका उसका बाप उसे काम पर भेज़ता था और ये उसे स्कूल भेजता है अगर मना कर दिया ना तो उसे दूसरे गराज पर काम पर लगा देगा जैसे अक्सिजन के बिना इंसान मर जाता है ना एजुकेशन के बिना इंसान का फ्यूचर मर जाता है ये इसकी फिलोसफी है थैंक यू हमारे इतनी सारी प्लानिंग के बाउजू दो फ्रेंड कहके चले गई यार उसे तेरी फिलिंग्स समझ भी आ रही है मुझे तो ऐसा नहीं लगता यार मुझे भी नहीं लगता फिलिंग्स में म्यूजिक आड़ करके अब उससे मैं अच्छे से समझाओंगा हलो का मैं किट्टू बोल्रा हूँ फ्रॉम कार केर कार रिपेर की थी नं तो पता करने के लिए कौल किया की कैसी है कल ही रिपेर कर्वाई थी न इतनी जल्दी क्या होगा नहीं मतलब रिपेर की थी न तो डेली एक बार कौल करके हालचल पुछना हमारी responsibility है जरूरत नहीं है कुछ होगा तुम्हें फोन कर दूंगी हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं मैं ही करूंगा मैं करूंगी मैं करूंगा ना कहाना नहीं कहाना प्रॉब्लम नहीं है ठीक है जानकी कुछ समझ में आया बच्ची समझ रखा है क्या देखो यह फेस्बुक वाट्सएप जादा यूज मत करना समझ में आया आ रहा है किट्टू अगर तुम्हें कोई लड़की पसंद आई तो तुम प्रपोस कैसे करोगे मैं प्रपोस नहीं करूंगा तो फिर प्यार तो एक फीलिंग है अपनी फीलिंग सामने वले को समझ में आनी चाहिए उसे लबजों में बया नहीं कर सकते समझ लेना चाहिए अगर तो पक्का समझ में आएगा मतलब क्या मेरे प्यार में सचाहिए नहीं है तुम्हारा प्यार तो तुम्हें मेरी फिलिंग समझ नहीं आ रही है न कि अधिक कुछ पर दो तुम्हें से भाइव रहा है यार नहीं किया लेकिन मेरा मन तो वैजाग में लगा हुआ है तु जो बोलेगा मुझे समझ में याई गा देख बाई करज लेने के बाद प्रेंड और ब्रेक अप के बाद गल्फेंड फोन ने उठाती ऐसा सब जानते हैं अब तेरी तो तेरे मुझे अच्छे बाते निकलती ही नहीं है क्या है हाइए वन वीक कहा था चार दिन में आ गई मिस्किया मुझे नहीं करूंगी तब ही तो जल्दी वापस आ गए ना हाँ सुना एरपोर्ट से सिधे यहां आई हो हां आदे घंटे में होस्टल नहीं पहुचे तो वाड़न इंट्री नहीं देगी फिर भी तुम्हें देखने के लिए म तुम्हारे लिए गुड न्यूज है एक हफ़ते में मेरी फैमिली यहां शिफ्ट हो रही है जुबली हिल्स में घर लिया है उसके बाद ही मैं तुम्हें मेरे पापा से मिलवाने लेकर जाओंगी है सुन लिया मेरी शादी भी फिक्स हो गई है सोचा था गैरेज खरीद कर ओनर बन जाएंगे अगर तेरी शादी हो गई तो मैडम के पास फिर से वरकर बन के काम करना पड़ेगा वाट तुम गैरेज खरीद रहे हो मैडम के फीट पाओ हमारा फेट ही बदल गया ठीक है देर हो रही है मुझे जाना है जानू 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 थोड़ी दे बाइक से चलो चलते हैं थेंग यू किटू बाइब बाइब गुट नाइट जानू क्या है कुछ नहीं तुम कुछ मांगना चाहते हो थोड़ा उधार दो की मुझे कल मैं लोटा दूंगा कितने पैसे नहीं मांग रहा हूं किस ओके किस चाहिए तुम्हे और कल वापस भी लोटा दोगे ज्यादा रोमैंटिक मत बनो ऐसा क्यूं गए रही हो देने पर लेने की फिलिंग और लेने पर देने की फिलिंग किसमें तो है दे दो ना नो वे, ये सब शादी के बाद, शादी के बाद, तो फिर प्यार क्यों किया, सिर्फ देखने के लिए, शादी के बाद जो करते हैं, उसे शादी से पहले करने के लिए ही प्यार क्रियेट किया है, प्लीज, सिर्फ एक बार, किट्टू कोई देख लेगा कोई नहीं देखेगा प्रीज देदू ना एक बार इसके एक्सप्रेशन तो देख भाई भाई किस मैंने किया है भाई फील मैं कर रहा हूं फील भी तो मैं करूंगा ना तो तुही करना यार तो ठीक है तो फिर तुमने डुएट भी गाया डुएट क्यों भाई लिप लॉक के बाद गाना गातों है ना क्या बाईया किस जमाने से हो आज किल गाने कौन देखता है हम तो सिधा सीन देखते है यह लोले सब का बोनुस हाँ तेरे तीने जार और तेरे जोड़ रहाए ठीक है लेकार रिपेर हो गई हाँ प्लग्ड प्रॉब्लम थी वह गई यार जानकी के कार बेसे बैग ठाशी तुम्हें कॉल करना चाहती थी क्यूं किसको भूल नहीं पा रही हूं क्या इसलिए बैग भूल गई ओनों उसम सबाज देने के लिए भीजवाए थे हैं तुम इतनी केरलेस कैसे हो सकती हो और शादी के बाद तुम घर कैसे संभालोगी संभालने के लिए तुम हो ना टेंशन नहीं है तुम्हारे पास रखो कल सुभ़े ले जाओंगी मैं क्यों अभी मैं तुम्हें लाकर देता हूं किसक ठीक है रख दे तो यह ले पैसे बहुत बुरे होते हैं यार मुझे बुरा बना दिया अपनी जिन्दगी ग्रीज के दागों के साथ गैरेज में बीट गई इसलिए अपनी बच्ची जिन्दगी को और इस अपरचुलिटी को वेस्ट नहीं करना चाहता इसलिए पैसे लेकर भाग रहा हूँ मुझे ढून कर टाइम खराब मत करना अरे या थोड़ी दिर में जानू आ जाएगी अब क्या करें इसमें क्या हुआ यार जो हुआ बता देंगे वह भरोसा नहीं करेगी क्या वह तो भरोसा कर लेगी उसका बाप नहीं करेगा कहेगा 25 लाग नहीं संबल सका तो क्या मेरी बेटी को खाग संबलेगा अरे या हमने गराज खरीदने के लिए पैसे बजाए थे ना उसमें 10 लाग तो हो गई और 15 लाग अरेंज़ करके उसे दे देंगे ना तू पागल हो गया क्या अब उसमें तो तेरे पैसे भी है क्या बोल रहे तेरी प्रव्लम मेरी प्रव्लम नहीं क्या कि अधियर के बगेर करजा देने बाला मेरी पैचान में एक है कि फाइनेस कंपनी के नाम लेके तू हॉस्पिटल क्यों लेके रहे बेचारा सिक्यारूटी के बगेर पैसा देता है भागने वाले ज्यादा हो गए शायद प्रापरटी हॉस्पिटल को बेज देंगी यार त बिजनस में रोज हॉस्पिटल जाना पड़ता है तो भाई ने टाइम बचाने के लिए हॉस्पिटल यहीं पर खुलवा दिया भाई आया है क्या वो अंदर बैठें भाई ये लोग कौन है अरे आप भूल गए उस दिन हमें मार कर भाग गया था यह वह ही है उसने नहीं इ सब्सक्राइब कर आया थे ना भाई आज पैसे लेने के लिए मैं खूद क्या मेरी एक कंडीशन है उस दिन की सारी बात थे भाई को मत बताना हां नहीं बताओंगा लेकिन मेरी कंडीशन क्या मंचाहा करजा हमारा तो धन्दा यही है तो कौन है यह लोग करजे के लिए बा प्रवाबा दिख रहे हैं शिरू में बाबा लगते हैं अंदर आ जाओ यह क्या है करजा देते वक्त बीपी चेक करवाते हैं सेंपल क्यों करजा देने के लिए लोग आएडी प्रूफ या एड्रेस प्रूफ मांगते हैं लेकिन यह लोग तो ब्लड गुरूप बिना सिक्योरिटी का दंदा है तुम्हारी सेहत हमारी जरूरत है यह क्या है आखे गई ना बगल में आखों का क्लीनिक होगा नश्य में च पर चिल्ला रहा है यह अपना बॉप जी बुरा है लेकिन उत्रा बुरा भी नहीं है ऐसा क्यों पैसा लेके गया और कार छोड़ दिया इसलिए नहीं यार बैक छोड़ गया इसलिए देख ना पैसे तो औरेंज होगे बैक कहां से लाते रहे हाई जानो तुम आ गई कब आ क्यों दो नूदम है तुम लोगों को क्या हुआ है टेंस्शन क्यों ले रहे हो यह इसी ही ब libr को किट्व क्या करें वेसे बाब जी कहां है यहां बाब जी का यह बड़ी बभगी और वह अनाथ है उसकी दादे भी अनाथ अरे जानू जानवर जानम देता है इंसान इंसान को देता है इनात को अधनी चुपकर तुम बेठो यह और पिक किटू अलो के जानू तुम जाओ ना जैने शब्थ बबावा तो दिन रात मेहनत करके जैसे तैसे एक महने का ब्याज चुका दिया लेकिन जब हमारे अपु को अप उठा कर लाए तब समझ में आये कि करजा लेना क्या होता है तो भाई इसका लेना देना नहीं कर्जा चुकाने की जिम्मदारी मेरी है इसे चूड़ दीजे बाई केटनी तो आपने इसका निकालनी वाले है जादा वह थेरा भी निकाल देंगे कर्जी के सिकर्टिक लाब कुछ और भी तो ले सकते थे ना वाटी के पार्ट्स क्यों बो बताये कौण सा पार्ट चाहिए दो क्योंकि यह सीलेबर्स तो बैरे कोर्स में थाई नहीं ब्हाई काटने के लिए को जो घूंगा पक्का पक्का देदुगा बरोजा करो प्लीज नहीं तो मेरा हाट मेरा दिल निकाल के दे दूगा जा ज़िए के लिए किड़नी निकालना था मूल के लिए क्या निकालेगा समझ नहीं आ रहा है दर्मत यार सब के लिए बाबा है ना बाबा अब आपी को रास्ता दिखाओ ना इसे क्या हुआ रहे हमारा पपी लापता है जो लाएगा उसे दस हजार रुपए मिलेंगे तू क्या चाता है उस कुत्ते के लिए हम लोग गली जख मारें बाबा है ना यार पोसर दिखाने व कि कहा गया आप कशब धान देता है तो छपपर फाड़ के देता सब कुछ आजि की दाया जायन इह मैं बात बताया ईया्च पंद्रह लाग के ले जाना नहीं अड़क कर ले जाने से आएंगे एक कुत्ते को ले जाने से रहे है त्विब दस हेजार है तो उठा कर ले पर और कितना देंगे तो किड्नाइब करने के लिए प्लाइन चाहिए कार चाहिए डेंच चाहिए खाना भी चाहिए और कुट्टे को क्या हाथ में उठाकर ले चलो हम जो खाते होसमें एक खटी डालो खुश हो जाएगा वह और पकड़े गए तो इंसान तो कोट में जाकर कवाई दे सकता है वह तो बे जुबान होता है नहीं बोल पाएगा पर यार कुट्टे के लिए उतने पैसे देंगे गया एक जमाने में कुट्टे इसकी तरह जस्ट अनिमल्स थे लेकिन अभी पैसे वालों के स्ट्रेटर सिंबल है एक पैसा भीक ना देने वाला भी बिल् है यह बात है और वहां दिख रहा है कुट्टा लेट्स गोओ है एक चुली नौ नौ में है चुली को स्लो वह हसी क्यों इससे हमें यह पता लगता है कि लड़किया उन्हें फॉलो करने से नहीं बलकि उनकी कुट्टों को फॉलो करने से पढ़ती तू चुपकर मैं बॉच चोटा सा पैकेट और बड़ा धमागा चोटा क्यों मेरे जितना है अंदर एक औहर है तीन है गया काम से कि ऊ rate कर अंदर, क्यों मेरे, त colonial हमें मेरे विल यूण अपान्षाह, पुलोby यूभगगपबागच मोया क्यों म Од bessशलोबकौ मोया अें है अबधादे अबधादे है आसा झाला है और दोडिंसा कियो करण एपमादे है। हुआ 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 है कित्यों ये कुत्ता किसका है अपना है अपना ही है परसो दूसरा था न हाई नया पेट केर सेंटर शुरू किया है तुम आओ ना है तैल कि आओ कि आकष्ण गई कि लूज सुचाट झाल कि यह क्या फॉर्म पर्फी में क्या पसंद आया तेरे लिए तो लाया था ठैक्स यार कुट्टों के पीछे भाग भाग के पूरी बॉडी से कुट्टों जैसी बदबु आ रही है इसे मीट्स परे कहते हैं इसे लगाने पर हम कुट्टों को मोटी हड्डियों की तरह दिखाई देते हैं आज ब्रिक अप्स के लिए भी पाटी होती है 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 यह ने बताया था ना मेरे बॉइफ्रेंड के बारे में यह किट्टू कृष्ण हूर्ती ओ तुम्हारे बॉइफ्रेंड को आई प्रॉब्लम है क्या ऐसा कुछ नहीं है आपके तो आप करते क्या है कहार के शेहर का फेमस गराज बेसिंग डे मेकैनिकल इजिनियर है अपने अदम पर कुछ बनने की कोशिश कर रहा है यह ओ हो कुट्टों को किट्नाब करके वाट जानू इसे कुछ गलत फैमी हो गई चलो हम यहां से चलते हैं वेट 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 कुट्टों को किट्नाब करके मतलब वही तो इसका धंदा है और इसके साथ दो लड़के हैं जो यह काम करते हैं इनका तो पूरा गैंग है हमारे कुट्टे को किट्नाब करके हमी से 50,000 रुपे ले रहे हैं तुझे यह कहां से मिल गया पड़ी लिखी हो इंसानों को पढ़ नहीं सकती आई पीटी यू जानू और तू निकल यहां से इस टू मच शड़ाप ऐसा कुछ नहीं है जानो जो पूछ उसका जवाब दो चीन कुट्तों को मैंने गराज में देखा था उन सको किड्नाप किया था अच्छा एसा है क्या गुद्ध किड्नेपर क्रियेटिव है न गुद गुद इंटैलिजन सब कैसे हस रहे थे तुम कभी ऐसा करोगे मैंने सोचा भी नहीं था मुझे बस पांच मिनिट दो जानो तुम्हें तो अपनी लाइफ देने वाली थी जानो मेरा प्यार सच्चा है जानो जी प्यार नाम का शब्द भी तुम्हारे मुझसे अच्छा नहीं लगता यॉर नॉट पेट टू लाव म बाद अच्छो पड़ गय है करना क्राइम है कुछोटे चोटे सपने है तुम्हारे एक तरफ जिगु को पैसे दे रहा है दूसरी तरफ लड़की को ट्रीट देना पड़ता है प्यार के लिए लिए था ना इतना भी नहीं समझ सकती वह जाने दो भाई उस लड़की को नहीं पता ना तुझे पता नहीं देती ब्रेक अप बोलकर चली गई है यह जिगु करजा स्विकार करता है ब्रेक अप नहीं करता पता नहीं भाई छोटी सी होप तो है भगवान है न यह वही ना बात सही है अच्छली पता है तुम्हें लेकर क्यूं आए थे दो दिन में किसी का हाट आपरेशन है लेकिन तेरी कहानी सुने के बाद लगा तुझे जीना होगा वैसे वो भी इनसान ही है उसके भी रिष्टे होंगे प्यार होगा ख्वाहिशे होंगी कर्जा भी होगा मतलब अभी मेरा दिल निकाल कर टाइम ले ले आपरेशन खेटर रेडी है तेरे लिए दो दिन का समय दे रहा ह नहीं तो अपना दिल मुझे दिदे जाओ जाओ कमल हसन को भी पीछे छोड़ दिया है पांच लाग मतलब दस कुट्टों को किड्नेप करना होगा यार दो दिन में कैसे मैनेज करेंगे दस कुट्टे नहीं यार एक कुट्टा और एक ही किड्नैप इससे अपना सारा बैड कर सकता है वह पांच लाग तो आसानी से देदे मैं भी वही सोच रहा हूं सब्सक्राइब अब निवासी बाबा की दर्शन करके काम शुरू करते हैं उसके दर्शन करना बैडल को इन्वाइट करने जैसा होगा मैं नहीं आओंगा अगर मैं मारना शुरू करू तो नदिया और पानी से नहीं नदिया पानी सिना झों से भर जाएंगी से पर जाएंगी coordal केसा रहा-अब बालबाज़ा चॉस्ट संजै वार वरमा या संजै सर्मा बाब जी युदुआ वो भी घमासान युदुआ मतलब स्क्रीन ही है ना वो तो ठीक है सिनेमे का नाम क्या रखा है अमंगल में डंगल रिसेंटली डंगल सुपर हिट हुई की ना बाबा उसी से इंस्पायर होकर इसका नाम रखा है इस दिवाली पर थेटर में आ जाएगी रिष्टे स्टोरी की बिग्निंग में जो विलेन आयए था उस उतारा मैं बताता हूं प्लेसिंग्स दोगे मुझे आपको क्या जरूत है बाई मैं सब का भगवान हूं आप मेरे बगवान है पर भगवान कॉल करते हैं तो स्पेश आफ आता है मतलब चार्जिंग खत्मों के ती बैक ग्राउन लीक हो जाएगा भाई धन्दे की कसां खाकर कह रहा हूं कलेक्शन कम हो गया है स्टेट डिवाइद होने के बाद से भक्त बहुत कम हो गया है संताराम अमीर पेट से अमरावती तक तेरी सारी प्रोपर्टी के लिस्ट मेरे सिस्टम में है ऑनलाइन में आशिरवा जनकी बोल रही हो जालीनोट से बैंकोक के टिकट खरीद रहा था फकड़ा गया तो बताया कि वह पैसे आपके है वो रहा अरे देखने के क्या जरूता है ये कैश में उसका है बैक भी उसका है ऐसे क्या इसे क्या शेख भी उसका है अब पेट कर सेंटर शुरु किया ना तो वही कुत्ता है हमारे कुट्टे को किट्नाप करके हम इसे पचास जार उपे ले रहे हैं मुझे बस पांच मिनिट दो चालों तुम्हें तुम्हें अपने लाइफ देने वाली थी अब यह थोड़ी दर में कुट्टा हाजाएगा स्मोक रेडी रख अरे या स्मोक का काम मैं देख लूगा ना तूस डॉग पे कॉंसेंट्रेट कर अब यह स्प्रेय किस लिए अगर स्मोक में सोजागा तो यूज़ कर लेंगे वैक अप के लिए ले इसे पगाए इसे फिट क मैं काड डिलिवरी करने आया हूं हमारी रोज की जगा मिल सकते हो तुमसे बात करने है कि बहुत कुछ बताना है प्लीज ठीक है पांच मिनिट में आओंगा थैंक्यू कि बाए चलता हूं यार यार सुनुक्ता है समझने की कोशिश कर ब्रेक अप हुआ था ना फिर से अलो सर में साः पूछरें कि आप घर आ रहे हैं या नहीं आगरी आ रहा हूं है आधी कुछ दो कुछ दो है तुमोक रूद कुछ दू भीकशम है गांगे तुमोक नेकल के स्मोक देख दो स्मोक देख दूम देख अज़़़ई झाल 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 हमारी रोज के जगा मिल सकते हो तुमसे बात कर नहीं के टू बहुत कुछ बताना है प्लीज ठीक है यार बाइड असर आप लोग यहां पर रेट करने के लिए लेकिन हम नहीं क्या किया है दिस इंकम टेक्स नहीं फोन सीच अफ कर तो यह रूम किसका है यह रूम मेरे भाईया का है सर खोलो इसे कीज तो भाईया के पास ही है सर सुरेश यह सर इस अपन साफ वहां कुछ नहीं मिला सर यार जी बहुत जैन्वीन है सार आई नो लेकिन करना पड़ता है ना पर मैलेटीज है इस सेफ में क्या है मुझे नहीं पता सर इसमें क्या है रिशी इस सेफ को सीज करके एड़कॉर्टर में भेज़ दो आज फ्राइड़ी है ना यह सर मंड़े गोने आफिस आने के लिए बोलो अनी के प्रिजेंस में हम इसे ओपन करके चेक करेंगे और अगर वो मंड़े नहीं आते हैं तो फिर हमें इसे खोलना पड़ेगा प्रोजेट इस 500 यूरोज ये अंट जस्ट अ मिनिट ओके अलो मैं इंपोर्टन मीटिंग में हो बाग में बात करता हैं इंकम टेक्स की रेड हुई है बहिया क्या रेड आप ज्यादा टेंशन मत लिजे बहिया सिर्फ सेफ ले गए हैं वो वाट सेफ ले गए प्रोज अगर मुझे पता होता तो इंफॉर्म करता पर मुझे भी पता नहीं था सर जाकर सिर्फ पासवर बताना है भाईया उसके बाद वो में डिटन कर देंगे पासवर मुझे मालूम होता तो पहले ही बता देता थेर वो नहीं लेजा पाते अधित इनरान बहुत स्ट्रीट ओफिसर है सर वो किसी के नहीं सुनते अब क्या होगा और देने पर सेफ लेकर आओगे अगसेटली सर नाव गट आउट सर एक्सेट और भीजवा दूंगा आई सेट गट आउट एक्सेस कार्ड अपना नाम बहार आए बगर वे एक्सेस कार्ड चाहिए वो हमें क्यूं देगा भाईया वो तो बहुत स्ट्रिक्ट आफिसर है जाहे जितना स्ट्रिक्ट आफिसर हो एक वीक्निस होगी उसकी वीक्निस ही अपनी स्ट्रेंथ है क्या हुआ विला क्या नहीं यार तुझे क्या हुआ निमासी बाबा इस वक्त समाध्य ले रहे हैं यार चाचल कौन करते हैं यह यह उनसे कहीं कि मंडे आकर मिलेंगे यह प्रिया भान जी बेभी क्या करेग्य जीमी को लेकर बाहर वॉक पे गई है आ जाएगी पुलिस तक नहीं पहухचना चाहिए और उसकी लाश आपको मिले या ना मिले, समझ गया ना? किटने चाहिए? इसकी बेटे ने घर जाकर बता दिया होगा, फूचरा है कितने चाहिए? फाच फाच थोड़ा बड़ा अमाउंट है, लेकिन मजबूरी है, फाइबलाक्स फाइबलेक्स? देखा कुट्टे को कितना चाहता है, फाइबलेक्स बोलो तो फाइल बक्स देने के लिए तयार हो गया एए! तुम लोगोने मेरी जान को किड्नेप किया है आपकी चान को हमारी चान की तरह देख रहे हैं सर, आप ही उसका ठीक से ध्यान नहीं रख रहे हो, वाट डो मीन, मतलब यह तो अब जवान हो गई है, उपर से लड़की है, दहली स्पार करती ही, यहाँ वहाँ देख रही है, तुम आपकी बेबी हमारे पास बहुत खुश है zar अब यह सुनिए, आते वक्त किचर लग ज़िया तो उसने नहलाया भी था तुमने उसे नहलाया? मैं अकला ही नहीं है हम सबने मिल कर नहलाया आपकी बेबी बात बदमाश है नहboomते वक्त हम पर हाथ रखकर बदमाश 일이 कर रही थी अगर मेरे बेबी को हाथ भी लगाय तो तुम लोगों को जन्दानी चोड़ूँ गा अगर यह कुट्पे के मामले में इतना पुजेशीव है तो बेटी के मामले में कितना पुजेशीव होगा इन सबसे हमें किए लेना देना सैर आप हमारे पैसे भेज दिज organism को फर देगoses देगे चार मिनार के पास पुरानी मस्जिद क्या मतलब है अब समझा हमेशा सिग्रट पीता हूं जितने बार सवाल करेगा उतनी बार तेरी बेटी जलेगी नहीं नहीं मेरी बेटी को कुछ मत करना तुम जैसे का होगे मैं वैसा ही करूँ वह मैं एक करोड एक्सेस कार्ड लेकर आता हूं यह एक करोड क्यूं भाई ने है थो सिर्फ एक्सेस कार्ड मागा था ना एक्सेस कार्ड भ्याके लिए करोड रुपे हमारे लिए है कि मीनार के था यह चार मीनार आता हूं कुच्छे की जाने के गं में रास्ता भूल गया लगता लगता है चला जा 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 अभी आप देख रहे हैं ने मासी आपने इतना बड़ा फैसला क्यों लिया बाबा रात में मुझे त्री मूर्तियों ने बुलाया था बच्चा अगर ऐसा है तो मैं भी आपके साथ चलूगा बाबा वो समाधी है बेटा समर कैंप नहीं जो जब चाहे तब वहाँ चला जाएं सिनेमा थियेटर है शो के वक्त ही सिनेमा देखना चाहिए बुलावे के बाद समाधी लेनी चाहिए अब भगवान है आपकी मृत्यू कैसे हो सकती है जो सिनेमा एक साल चलती है उसे भी एक दिन थियेटर से उतरना होता है वैसा ही आत्मा भी है आपके बिना नहीं रह सकता बाबा मुझे अपने साथ ले चलिए प्लीज बाबा प्लीज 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 बाबाबा शस पोल और यहां मेरे पास लड़की के पाजू की सीथ है यह लो लड़की कहा है वहां है मेरा हिसाब हाँ तुझे ढूंड रहा था यह ले सो भाई भाई एक टिकट दीजिए एक ही है लेकिन नहीं दूंगा क्यों वाटर बॉटल में क्वाटर मिला कर सिप करते हुए सेकेंड शो देखना मेरी आदत है रोस सुफर रोस क्या है मैं सोचा वो रहा है कोई बात नहीं हादत है सब कुछ खत्म होने वाला है सब कुछ खत्म हो गया शिप डूब रही है रोस रोस जया टूब गया रोस रोसρο मेरा नाम लराह जे बड़ी शिप डूब रही है सार क्या हूआ मेडम के नाम के शिप म अदेंटी biting 50 50 50 ये तो अपनी शिपका नमबर है अपनी शिपका रोज रोज सर्ष जर्ण कर रहे इस ग्यानी को चपता है सर्च बेरी शिप डूब गई है सर अब मैं क्या करूं बताइए शिप डूब गई तो क्या हुआ शुपर हेट, मेगा Bis अरे इन्हें उठाए हैना और सिनेमा निमासी बाबा हो गया इसी फ्लैश बैक की वज़े उसने मुझे ब्लैक मेल करके मुझे पैसे वसूल ने शुरू कर दिये सुबर सुबा ओड कर भजन करके पैसे कवाना और शाम होते ही सारे पैसे उसके नाम कर देना इनी सबसे पीछा छुडाने के लिए बचे हुए पैसों से कही भागने की प्लैनिंग की थी मैं नहीं मानता कौन सा सिनेमा कितने दिन तक थेटर में चलेगी किस स्टार का समय अच्छा चल रहा है यह आपको कैसे पता तो यह है प्रापलम बारिश हो धूप हो दिन हो रात हो सिनेमा पर जीने वाले सैक्रिस्टेट वाले को पता होता है सिनेमा कितने दिन चलेगी फिल्म स्टार को नहीं पता होता समोसा बेशने वाले को पता होता है सिनेमा कितने हिट होगी लेकिन director को नहीं पता होता, मेरे जैसे black ticket बेशने वाले को पता होता है, cinema का कलेक्शन कितना होगा, लेकिन producer को पता नहीं होता, हमारा preview नहीं होता, threeveeu नहीं होता, only claps and whistles होता है, समझ गया ना? कहां चला गया? हात में लकडी क्यों है बच्चा? आप क्यूपर भरोसा करके शादी के मंडब से उठकर भागाया, जिन्दगी बरवात करती है आपने मेरी अरे मत मारो, मत मारो, मत मारो, उधर क्यों देख रहा इंटरवल है क्या? वो पैर, वो पैर, पानी ले दे और सर पर छेड़क ले, आइसे मेरे हाथों से अपने ये पैर धुलवा कर, वो ही पानी अम्रित बोलकर मुझे पिलाया था ना? फिर उधर देख रहा है ने आइंटरवल है क्या? रात में नीन आई ना बाबा, बाबा एक छोटा सा प्रश्न है, रात में आप ज्यान समाधी में श्री तिरूपती वेंकटेशर स्वामी से, गुरुवर बालकरिष्न से कुछ बात ही कर रहे थे बीच में कोई एक और नाम सुना था बाबा, सामन्ता नाम की किसी देवी का वो एक चैतन्यवान औरत है, एक पावरफुल नाग दीवता है रात में समंता समंता करता है, नाग दीवता बोलकर जूर बोला तुने और पूजा हेगडे, पूजा हेगडे का नाम लेकर ये नई प्रकार की पूजा ऐसा बोला तुने ने अच्छा सा आइडिया देता हूँ मुझे मार मत, तुझे एक अच्छा सा आइडिया देता हूँ रुक चाओ, परबातना का बुलावा आया है अवज उन्हें मुझसे कुछ काम होगा, जाना ही होगा आप दुखी मत होना, ये मेरा शिश्य आपके साथ रहेगा सुनामी बाबा, चलता हो किट्टू, अब पूरे, आज हमारी प्रॉलम्स पूरी तरह से सॉल्व होगी हैपी मोमेंट्स फिर से स्टार्ट होगे रहे थैंक्स बेबी, इसका नाम बेबी ही है ना, नाम लेके बुला रहा हो तो देख क्यों नी रही है शायद उसे पता ही ना हो कि उसका नाम बेबी है ए, ओपन करने यार अरे, यह देख, इसमें काड है मतलब, इस्तिमाल करने के लिए पैसों के साथ क्रेडिट काड भी दे दिया है अरे, यह क्रेडिट काड नहीं यार, यह एकसेस काड लग रहा है यार, अगर यह बात पहले पता होती, तो शहर में कुत्तों की तरग कुत्तों के पीछे भागने से अच्छा, इसे ही पकड़ लेते, प्रॉब्लम सल्व हो जाती कुत्तों के साथ रहते रहते, तिरी बुद्धी भी कुत्ते वाली हो गई पांच लाग मांगने पर एक करोड रुपे देती है, सम्थिंग इस रॉंग यार हेई, मेरी बेबी कहा है आज आएगी सर, आप आपकी बेबी से कितना भी प्यार करते होंगे, लेकिन पांच लाग मांगने पर सीधा एक करोड है हमें नहीं चाहिए सर, हम नीच काम भी नीटली करते हैं, बेबी के साथ एक्स्ट्रा अमाउंट भी आपके कंपॉंड में रख देंगे, आप बिसकट रेडी कीजिए बिसकिट क्या है? अरे वही कुत्तों के बिसकिट? कुत्तों के बिसकिट? वो किसके लिए? अरे सर, आपके कुत्ते के लिए? एए, बकवास बंद कर, और सीधा-सीधा बता कि मेरी बेटी का है बेटी किसकी? एई सुन, तुने एक करोड और एक्सेस कार्ड मांगा था ना, वो दे दिया, अब चुप चाप मेरी बेटी को घर बेजदे वरना शूट कर दूगा मैं यार ये बीच में बेटी कहां से आगे, मामला तो कन्फूजिंग हो गया मेरी अभी समझ में आ रहा है, क्या? उसने एक करोड कुटे के लिए नहीं दिये थे, बेटी के लिए, उसने फोन में बेबी जो बोला, वो डॉक के लिए नहीं, डॉक्टर के लिए किसीने उसके बेटी को किड्नाप करके एक करोड गोलकों डालाने को कहा है, वही सहीए कन्फूजन स्टाट हुआ है तो अब क्या करेंगे यार? और क्या करेंगे? उस बैग और कुटे को ले जाकर, उसके घर पे छोड़ देंगे, जाकर उसके बेटी को ले आएगा वो अरे यार भाग भाग के हमारी हालत कराब अगई, थोड़े पैसे हम लोग रख लेते हैं लड़की के पैसे हैं यार, गलत बात है, चला मेरी बेटी कहा है, कैश कहा है, क्या बोल रहे हो, कैश तो भिजवा दिया न, तुमने थैंक्स तक नहीं कहा कैश लिया था, तो तुझे उसकी रसीद भी दी होगी न, ये क्या बात कर रहे हो तुम फिर से क्वेस्चन कर रहे हो, सिगरड मेरे हाथ में है, और तेरी पेटी मेरे बाजू में, ओ माइगाड, दुग घंटे का टाइम और ले ले, एक करोड और एकसेस कार्ड, कोल कोंडा में ले करा, दोबारा टाइम नहीं दूँगा, सिर्फ तेरी पेटी की लाश कूरियर म और दूसरों ने बेवी के लिए एक करोड मागे, एक करोड और एक्सेस कार्ड, एक ने चार मेरा ना निक लेका और दूसरों ने खुलकुंडा, मतलब ये पैसा असली किटने परिश के पास नहीं किया, दूसरी के पास थे अगया, शिट, बेवी, सुनिए, क्या हुआ, क् प्रण यह अरी यार यहां इत्री सारी पुलिट्टों आई है कहीं इसका मालिक उपर तो नहीं निकल दिया नहीं यार यहीज बहुत आगे बढ़ गया है अकर हम दिखेंगे तो पकड़े जाएंगे और हमारी जोप आट लगाएंगे अब क्या करें यार निकल चलते हैं चल चल निकाल निगाल कि सब्सक्राइब के लिए इस केस के लिए स्पेशल ओफिसर का पाइंड किया है कि देख्रेट अंडर्वर्ड ड्रग बाफिया डॉफ अफजल खाल भाग्जा अगर तुन नहीं भागा तो मैं तुझे शूट करतूंगा जीने का कोई चांस ही नहीं और अगर तु भागा तो तेरे उस टर्ण तक पहुंचने तक वेट करूंगा सिर्फ एक बुलेट देने तेरे लिए अगर तेरी किस्मत अच्छी होगी तो तेरी जंदगी बच जाएगी दो तुझे मौका चाहिए या मौत चाहिए कर दो सर्दशूर कीजिए ना यह कोफी इतनी ठंडी क्यों है सर वह भाग जाएगा सर तो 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 बोलिये सर आंटी पुलिस ये इंसिडेंट कब और कैसे हुआ जानू ने किसी पर फोन पर बात की और हमारे कुटे को बाहर लेकर चली गई उसके बाद कुछ लोगों का कॉल आया और फिर उन्हें टेंशन हो गई मुझे इतना ही पता है किड्नाप किस ने किया है ये तो शायद उन्हें भी नहीं पता फोन पर उन्हें किस से बात किये भी नहीं पता पता नहीं जानकी की कॉल लिस्ट देखी कैए यह सर लास्ट कॉल कृष्णा मूर्ती की थी सर कृष्णा मूर्ती जब जानकी को उसके बार में पता चला तो उसने उसे ब्रेक अप कर लिया तुम्हें पता है वो कहां रहता है कार केर माधापुर में जा रामारुज सर दस मिनट के अंदर वो मेरे सामने होना चाहिए इनकम टैक्स कमीशनर आधित्य नारायन की बेटी जानकी नारायन का आज दोपह में अपहरन हुआ है ये बात जैसे ही पुलिस को पता चली उन्होंने किड्नैपर्स को पकड़ कर आधित्य नारायन जी का धिया हुआ एक करोड कैश भी बरामत कर लिया इन तीनों किड्नैपर से अभी बंजारा हिल्स के पुलिस टेशन में पूछताच हो रही है इनका नाम है किट्टू अपू और बालू ये लोग एक तरफ कार मेकानिक का काप करते हैं और एक तरफ किड्नैपिंग करते हैं पुलिस इनसे अब और जानकाली हासित की कोशिश करती है मार दे मार दे म मारना चाहता था मुझे यू वांट इट फिल में आप मेरे भगवान हो भाईया मैं आपको कैसे मार सकता हूं क्या है ये सब एक करूड कैश क्या है ये लड़के कौन है ये मैटर पुलिस तक कैसे पहुच गया आपने अक्सेस कार्ड के標श क्राइए वह बोल अब पता चल गया तो पकड़े जाएंगे मीच सड़क पर खड़ा करवा कर स्जूप कर देंगे बहीआ अब आप इपताएं कि आखिर उसमें ऐसा क्या है एए यह मैटर पुलिस तक पहण चुका है कल या बर्सो हम तक भी आ जाएगा मैं आधित नरायन को फोन करके यह पूछूं कि यह मैंटर पुलीस तक आखिर कैसे पहुंचा यह सब पता करने के लिए हमें आदित्य नाराण नहीं चाहिए वो तीनों चाहिए उन्हें पकड़ों सब कुछ बाहर आ जाएगा मैं उन्हें पकड़ूंगा अगर इस पार कड़बल हुई तो सोचुना नहीं तुम्हेरा जाओ यार मैं लड़की कहां है अमें पता नहीं है लड़की कहां है सैंस में बिलकुल नहीं पता है तुम्हें तुमाग खुरा हो रहा है मेरा सर्ट एसे चूट लए जागी अगर जादा किया तो कपड़े उतारकर मारूंगा तुम लोगों के मुह से नहीं यहां पर पिटाई की कोचिंग होती है एक करोड कैश मिलने पर भी तुम लोग जर्म कुबूल नहीं कर रहे हो बहुत शातिर लगते हो तुम लोग यकीन कीजी हम सच कह रहे है सर कुट्टे को कट्टे को किड़नेप करने का कोई एक करोड देता है क्या वो एक छोटा कंफूजन था हमारा भरूसा कीजे सर हमने उस लड़की का चेहरा भी नहीं देखा तुम लोगों का कैश के साथ रंगे हाथ पकड़े जाने पर उन खु track में उस लड़की को नहीं देखा सस्यच्समर है इसे देख कर बोल यह लड़की तो किट्टु की गल्फ्राइंड सार यही लड़की लड़की आधित नाराय्यन की बेटी यह जानू आदित्यनारएन की बीटी है? मतलब किडनैप जानू का हुआ है सर? सर, वो किडनैप पर पैसे नहीं देने पर जानू को कुछ कर देगा सर. प्रीज सर, कुछ किजिए सर. प्रीज सर. करता है तू किसी कॉमेडी शो में ट्राइ कर इन एक गाड़ी में बैठाओ रामा नोजी जी बोल बंद्रा भाया पुलीस उने चीप में बैठा कर ले जा रही है तू उन्हें फॉलो कर यही यादित नारायन की बेटी है बेटा तूम से बात करनी है किटू बहुत बाते करनी है तूम किसी से प्यार करती हो दैड बेजी जख मुझे बताओ किटू बहुत अच्छा लड़का है I love him अच्छा लड़का इसलिए प्यार किया या प्यार करने के बाद वो अच्छा लड़का बन गया नहीं पापा मेरा दिल गलत नहीं हो सकता फैमिली बैक्राउंड क्या है उसका? उसकी फैमिली नहीं है फ्रेंड्स के सिवा है और एजुकेशन? मेकैनिकल इंजिनियर लेकिन वो गराज चलाता है दोस्तों के साथ तो जॉब क्यों नहीं कर रहा है वो? बड़ी आटो मोबाइल कंपनी शुरू करना उसका एमिशन है करोणों चाहिए होंगे कम ओन डैट ओके ओके तो पहले किसने प्रपोस किया? मैं नहीं मतलब वो तुमसे प्यार नहीं करता है तुम्हारे प्रपोस में उसने प्रफेट देखा होगा इसलिए हां कर दिया होगा पापा उसे आपके स्टेटस के बारे में कुछ नहीं बता तुम्हारा फाइनिशल स्टेटस जानने के लिए तुम्हारी लाइफस्टाइल काफी है वो तुम्हारे पैसों के लिए तुमसे प्यार का नाटा कर रहा है आप जो भी कहें कि तुने सिर्फ पैसों के लिए मुझसे प्यार किया है मैं नहीं मानती जतना असान दिल देना होता है भीटी को देना उतना असान नहीं होता है मैं बाप हूँ मेरे अपने कुछ डाउट्स हैं मैं जो बोलूगा तुम करोगी क्या जैसे ही तुम हैदराबाद लेंड हो जाओगी मेरा दोस्त तुमें 25 लेक्स देगा मैं जो पता है तुम एयरपोर्ट पर उतरते सीधे गराज जाओगी कार रेपेर का बहाना बनाकर वो 25 लेक्स तुम वहीं छोड़ेगा जानकी के कार में ये बैग मिला है तुम अपने पास ही रखो कल सुभे ले लूँगी येलो बैग येलो कीज ओके थैंक यू आप टू लिए अब बेवी मोलो क्या हुआ आपके टेस्ट में खिटू जीत गया मैंने जैसे पैसे छोड़े थे वैसे मुझे वापिस मिल गया है अब सॉरी मतलब मैं हारा नहीं विटा मैं जीत कई तुम्हारे सेलेक्शन जीतने का मतलब है मेरी परवरिष जीत गई है डाट लेकिन वो कैश बेवी वो फेक मनी है फेक मनी करना पड़ता है बेटा पैसु कही नहीं जरुट पढ़ने पर जूट कभी इस्तिमाल करना पड मैं वहां कर उसे लीगल प्रोसीजर से जलवा दूँगा है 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 थाधरबाद आते किट्टू से बात करके तुम्हारी शादी के लिए मोरत फिक्स करवाता हूं थांक यू डाट थांक यू सो मच है आम सॉरी किट्टू आम मिस्स यू कहा हूं किट्टू जंगल मुझे बच्पन से पसंद है इंसानों को मारना उससे भी ज्यादा पसंद है हतकड़ी खोलो इनकी जी सर चलो भागो सर इप डूंट माइंड आप हमारा एंकाउंटर नहीं कर सकते सर हां क्या बोला आपको लगता है कि जानकी कहा है हमें पता है वही अगर हमें मार सब्सक्राइब कि आपको लगें कि आपको नहीं पता कि वह कहां है क्या बात की भाई सही लाजिक है अब यहां खड़ा हो जा चलो आप भागो अगर खड़े रहे तो कुत्ते की मौत मरोगे और अगर भागे तो उस टर्णिंग तैक मैं वेट करूंगा दोनों के लिए एक पूलिस वाले को मार दे लड़के नहीं मरने चाहिए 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 तुम्हें मौका चाहिए या माद पर दूंग मज़ूट कीज़ाए तो प्लीज झालता है तो प्लीज नहीं जालता है यह का इसकी गरह ने गई है तुम लोग भागया है सर बुल्ट भाग गए सर याइट बच गए लग अच्छा था इसलिए गन नहीं चलिया बाबा का अश्रवाद जाये निमासी बाबा गन जो नहीं चलिए न वह बाबा की वज़े से नहीं गन में बुल्ट नहीं थे इसलिए पहल बता क्या चुछ पटें पैरों में टकरा गए मैंने चुपकर बुलिट्स निकाल दी वक्त नहीं है यार जानूँ आख ककर दो शंच बचाना ही होगा हाँ यार बैग उपन करते वो काड़ उपर ही रखा हुआ था अपने कोई काम का नहीं यह सोच के मैंने काड़ भाई फेक दिया था अभी अगर वो एक्सेस कार्ड हमें मिल जाए तो किड्नापिंक के बारे में हमें कोई क्लू मिलेगा यार गराज जाने के लिए हमें कोई न कि देरे देरे जोगी जी वा चोगी है देखता नहीं है क्या तुछे यह क्या यह तो चेहरा देखके ही बीमारी बता रहा है क्या हुआ भाई आप उसके उपर गिर गए जान बूचके नहीं गिरा था ब्योकूप मुझे जान पहचान का लगा इसलिए ठकराया त्रेलर दि यह सामने आकर क्यों बैठ गिया है ने अब अब टीशू पेपर क्यों खा रहे हैं आप यह टीशू पेपर खाने से बॉडी के टीशू स्ट्रॉंग होते हैं ऐसा टीवी पर बताया था किसी बाबा ने बताया क्या निमासी बाबा निमासी बाबा तो इसने मुझे पैचान लिया ठीक है भाई निकल रहे है काना भाई किट्टू और उसके दोस्त गैरेज में नहीं है वह जहां कहीं भी हो उन्हें पकड़ कर लाने के लिए भाई ने फोन किया था मैं हाद दू लिए आओ किसी बी अर्नों मैंने होगा तुम तुम्हें सब कुछ पता यह बात मुझे पता है क्या तुम्हें पता है यह तुम्हीं ने कुछ नहीं देखाओ therme मैंने सब देखो तुम चाहतों कि ये बात किसी को पताना चले तुम मेरा दस में बेवजा पचास सुच रहा था यह तो दस में ही मान गया बोड़ी अच्छी बात है कि दस अजार मुझे पैसे दे रहा है शुनो यह पैसे तुम मुझे क्यों दे रहे हो वह को देख भाई वह किससे बात कर रहे है देक उसकाले कववय को और उस मोटे को यह बहुत पताद रहे हैं देवाब करता हूं जो जो आपने वोदेने बाप करता हूं तु लिए ना तू को आए क्या हाँ गाए मैं मोटा हूं ऍया फिर कुछ में बोलता है जर चल जर कले यह थो लिंट चल शर चल लिधा ट टाक सिस्जट थेर पर हलका होकर आता हूं कर दो कर दो जिन बाबा का अभिशेक कर रहा चाहिए उनके आगे तो सूसू कर रहा तेरी अभिशेक क्या करूं अरे भाई मैं तो बस यहां पर हलका हो रहा था कि इसे कर दीशाफ कर दें किया उसे कैसे करें गटना लेकिंद दो कर दो आधि हुआ है गाड़ी पीचे घुमा हाँ ठीक है अब है याद कर उसे कहां फेका था अरे यार मैंने तो इधारी कहीं फेका था हुआ है कोई आए हुआ है यह कौन है यार पता नहीं है है और एक्सिसकर ले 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 लाली हुटा नहीं कि अगया बोलो बद्रा अहां भाईया मुझे यहां पर एक कार्ड मिला है कार्ड मिला है आई टी डिपार्टमेंट का लोगो है उस पर यही है यही है वो एक्सेस कार्ड जो हमें चाहिए उसे लेकर अभी के अभी कशी को कॉल करकर वहाने के लिए के लिए किया दूंगा और वह सेफ की ऐटम्स तुम्हें देतेगा ठीक है भाईया मैं अभी यहीं अशी बाबभा तो है सेफ्टीक लिए फून की लिए यही एवो एक्सेस कार्ड फोलिस आप है नीचे बैठ ज़त शटर तो खुला है लेकिन कोई देख क्यों नहीं रहा है ले बाहर निकाल बाहर निकाल चल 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 लेकिन में के लिए प्र ुण के एकाल बाहर प्रीव तयई है आई गयदो उपaja चल्दी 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 ए शेशू जल्दी कर पूलीस आ रही है मापरे पूलीस अब एपर रूप कहा जा रहे है चल्दी करो चल्दी करो तो बच कर जाना नहीं चाहिए अधर यार इस फोन पूप की कॉल आ रहे है स्पीकर आउन कर क्या हुआ वहार रिशी तेरा इंतजार कर रहा है जल्दी कार्ट देकर सेफ के आटब्स लेकर आजा वक्त नहीं है अब मुझे सब कुछ समझ में आ रहा है अभी जिसने कॉल किया था उससे सेफ चाहिए वह आईटी हेड़कॉर्टस में है आधित नाराण आईटी कमिशनर है अभी अगर वह सेफ चाहिए तो कार्ट जरूरी है उस एकसिस कार्ट के लिए जानू को किड़नैप किया है एक सेफ के लिए अगर को इतना कर रहा है इसका मतलब वो कंटेंड उनके लिए बहुत इम्बॉटन्ट है अगर वो सेफ अमार तुम लोग है कि अ हम ही है भंध्रा काही है तुम्हें भद्रा चाहिए या काड़ कारः लेकिन तुम लोग रहा है जी तो तुम लोग नए हो अगर क्वेश्चिन में आंसर है तो मज़ा आता है ना तुम लोग बार-बार एक दूसरे हो क्यों देख रहे हो क्योंकि हमें एक दूसरे के चैर अच्छा लगता है ठीक है चलो हेलो वहां सिस्सी टीवी कैमरा है मेरे पीछे आओ मतलब दूसरे रास् प्रभास को क्या प्राब्लम हो गई जल्दी खराब गन खराब गाड़ी और अब ये कुद्टों की गाड़ी क्या है ये चलो अपन करो क्या है ये यही वो सेफ है जो आपको चाहिए सेफ ए टाइम पास क्यों कर रहे हो ओपन करो ना अगर हमें उपन करना होता तो तुम्हें क्यों बुलाते ठीक है पासवर्ड बताओ akah है पाश्वड पास्वड कभी किसी बताता है क्या ठीक है अर्ट कोई कॉल करो बो से ताइम मैं आई अगर कुछ आया तो पकड़े जाएंगे में फोन में बैляंस續 नहीं नहीं है अपनी अपनी फोन से करो आ पत्रा का फोन है इसे पासवर्ट पता होगा पूछ लेते हैं वही फोन कर रहे हैं बात करो ना हलो हलो सर कार्ड लेकर आए हैं पासवर्ट बताए ओपें कर दो गुडगड़ पासवर्ट नोट कर लो सर बताए ये सर six seven eight six seven eight sir one two one two sir भाया अब तू यहां क्या कर रहा है हलो सर हलो सर बताए हलो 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 यार सेफ लेले उचल चल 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 अब क्या करें यार अगर मैं सही सोच रहा हूं तो वह हमें कॉंटाइक करेगा प्राइबिट नमबर है हलो अगर मेरा गेस सही है तो तुझे अब तक सब कुछ पता चल के होगा जानकी कहा है तो यह बात है तुझे जानकी चाहिए मुझे सेफ चाहिए तु सेफ लाकर दे दे मैं जानकी को सेफ ली तुझे दे दूँगा कहां पर आना है रोड नमबर फाइव आलको फैक्ट्री कॉर्न बिल्डिंग ओके वह अबड़ाश को देन सारक है बहुत आंड़ औरे पर बारासप है बहुत दिंगरस बहुत दिंगरस है वह उससे बचके रहना तुम उससे कैसे जानते हो वह यह न ब्लेक क्मेल करके जीता है बहुत खुशी से जी रहा था उस्त एक करन में ऐसा हो गिए अगर बदाता हो तो ब्लैक्मेल क्यों करता बेब को अच्छा कपड़ा ठूल देशके अच्छा कि अच्छा क्यों खड़ा हो जाता है मिलना क्या है भाई हम तो आपके पास यह आ रहे थे हमारे पास तो अपने मोदी जी ने कहा था ना के कैशलेस इसलिए हम हाथ में रख रहे हैं भाई अपना अमीर पेट है इन लोंको उदर आना चाहिए यहां क्यों आए अब मतलब अब भी वैजाक जाने के लिए डायरेक्ट जाने के जरूत नहीं है बीच में विजय वाड़ा में रुकर काम करके जा सकते हैं भाई हम लोगों को गोल गुमा रहा है मतलब मतलब हाई आपको तो मेरी मुश्किल है मेरी प्रेम काहनी पता है ना आप भी तो एक अब तो स्रिफ आप ही समझ सकते हो भाई यह फिर से पागल बना रहा है जानू कि लिए ना हां ठीक है पहले वो काम कर ले जा हैंक्स भाई चाच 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 आजा अब उसने कैश लेस कहा था तो बिना कैश की वो पैसे कहां से देगा भाई पेटियम कर देगा वो भाई अब सबको फिर से पागल बना जिया जल्दी भागाने यार है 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 सेफ का देहां रखना मैं अंदर चाहां तो भी अपना देहां रखना हाँ कि सेफ लाने वाला दर्मिंदर पाजी की तर शिक्स पैक वाला होगा जिनकार जितना दिखता है यह तो कि सेफ कहां है जानू कहा है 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 हुआ है कि टो अब रहे है है कि है है तो समझ गई है कि समझ गई समझ में आगया समझ में आगया तुम्हारी समझ में कुछ आया प्रफुचि तुमसे मिल्या रहे थी तो उठा लिया के तूँ अब मुझे नहीं पता था कि वो कुटा तुम्हारा है चानो तो वो तुम थे बेबी मैंने सुचा वो आखरी कुटा है रेकिन लवर का कुटा है पता नहीं था वो चीमी है बेबी मैं हूँ यह कुटे कुटान वाली बात क्या है लड़की पटाने का कोई नया आइडिया निकाला होगा मुझे क्यों नहीं बता कि तुम्हें प्यार से बेबी बुलाते हैं हलो वो में दो मिनिटा ब्रदर इंपोर्टन मैंटर पर बात कर रहे हैं न परसनल बाते अगर प्राइवेट में की जाए तो अ तुम तो बहुत बड़े ब्लाकमेलर हो तुझे कैसे पता चला तुने सेफ ओपन किया था क्या पता इसका मतलब सेफ ओपन करने पर समझ में आएगा इसलिए उस सेफ के लिए इतना टेंशन हो रहा है अब तक सोचा था सेफ आने के बाद तू बच जाएगा लेकिन अब से कि यार ये लो कहां से आगया अब भाई आप यहाँ है वो कि तो मुझे नहीं कहां है बोले या नहीं है जब उसक्राइब हम अभी तक अनदर रहे है को चाहिए अजार बार कह चुका हूं कि रात में पंचाइटी मत कर सुनता ही नहीं है भाईया भाईया हमार सेगी हुए क्या हुआ वो अकेले नहीं आया है बहुत बड़ी गैंग लेकर आया है गैंग हां मैंने उन्हें बाहर देखा वो लोग इसी तरफ आ रहे हैं हेलो सुनिये ना लगता है वो कुछ दिनों के लिए बाहर गए है आजाओ ना तुम्हें कितनी बार समझाया है संसेट के बाद फ बड़ी आ प्लान किया है बाई शायद इस किट्टू का माफिया बेक्राउंड है भाई इसका बैक्राउंड बहुत खतरनाग लग रहा है भाई ये सारे के सारे मुझे पक्का माफिया नजर आ रहे हैं सिर्फ पांच लाग रुपे के लिए इतना बड़ा रिस्क क्यों ये कौन है रात में संग्लास इसे स्पैंड करकर घुव मअ पता नहीं भईयां अन ऑicken rated 10 अनगाए अनगाट एक 내용 देना बड़ेगा किड्निि बात क्यों नहीं है भाई आप दीख रहे है उस भाई को वह मだ रूफिय नहीं के आदने अदमियों से बात कर रहे हैं यह वह नहीं है कुछ कुछ तुम लोग आपस महीं बात कर लो शाबास भाई आप तो शेर हैं भाईया यह ग्रूप तो बहुत इस ट्रॉंग लग रहा है उपर से वह यलो शट वाला तो बहुत ही खतरनाक लग रहा है हम लोग कंप्रोमाइज कर लेते हैं ओके-ओके-प्रमाइज करते हैं जे में देसे टेन गो शेक कुछ रहा है यह कंप्रोमाइज करोंगेस तो सेफ रहोगे वरना लाश बन जाओगे इसा पूलड़ा है भाई मेरे 5 लग भाए यह भाहर नहीं जा सकते लगता हमें मारर के लिए वो लोग बाहर जाएंगे सेफ बाहर कार में है अब भाया तेरी तु तुझे कार लाने को बोला तो तु सिधा भाग गया मुझे बिठाया भी नहीं सौरी बाई जल्दी में था ठीक है सेफ लाने करी तु डाइम पर आया अब जल्दी है पूलीस उतार चली यहां से निकल यही है तेरा अड़ा लड़की को यही छुप एता गया क्या कह रहे हैं सर यह वो जगह नहीं है सर जहां हमें आना था आप चाहें तो मुझे अपनी खराब गन से उड़ा दीजे पर ऐसे इंसल्ट तो मत कीजिए सर बात बॉल रहा है तो चाहां तो भाईया भाईया अब क्या हुआ यह लोग तो सेफ्टी के लिए पुलिस भी लेकर अंदर फाइरिंग हो रही है सर हम रिस्क क्यों ले कंट्रोर में फोन करके एक बटालियन मेजने के लिए के लिए यह सर भाईय हच्जो और नहीं गोरी लग जाएगी तेखा तुने पुलेट से भी डटते बुल्डोजर की तरह सामने खड़े हुए अभी तक क्या हिम्माद दिखाए भाई चला गोली चला भाई चलाओ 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 एए मुझसे पंगा मत लेना अगर सटक गई तो एक एक को मार डालूंगा तेरी को आए अरे देख के चलाओ भाई विज यह किस गैंका पता नहीं भाईया बहुत ही कंफ्यूजिंग करेक्टर लग रहा है मुझे तो यह अर्यार बुलट खता होगी दो बुलट देना टकले यह कोई बैंक जो तुझे कर दूगा इस गण की बुलट के तेरे गण में चलेगी चलाट अरो वारे न बीच में कौन याद कर रहा है हेलो कहां पर हो बताव मैं खुद ही आ जाती हूं आकर क्या करेगी आजा आजा आजा यहां आपके घड़ी के काती की तरह गोल गोल घुम कर गोलिया इंसान है किड्ना भी वही करता है रस्ती भी वही जला देता है वाई सुनो न दो बुलट दो ने यार एई चल जा है इतना बड़ा सूट पैन रखा है बिल्कुल भी हेल्पिंग नेचर नहीं है क्या चाहिए तो क्या लोटा दूँगा ना सिर्फ दो बुलट तो मांग रहा हूं थूए तुम पे वह किड्नी मांग रहा है यह बुलट मांग रहा है कौन है यह लोग बताने भाई अब तो मैं कन्फ्यूज हो गया हूँ तो मुझे शूट कर रहा है तुम यह बाई यह बुलट खतम हो गए सिर्फ एक बुलट तो किसी मानचारा है क्या हुआ सब लोग साइलेंट क्यों हो गए मर गया डर के भाग गये बहाग गये भाई दिवार पर को लिके चला रहे है बतानी अरे बापरे इतनी देर से मैं दिवार पर गोली चला रहा था है हाँ किटो धोका दगा बद्ला तुमने चीट किया मुझे सब रहा है तुम्हारी वज़े से कुट्टों को किड़ आप किया अप्पू के किर्डी चाते जाते बची क्या है दो बुलेट कर देते ने भाई कल उटादे अब हम यह क्या बात कर रहे और तू क्या पूछ रहा क्या गर्णीज है कि जैसे तुमने ऍाल इडिया वैसे तुम्हार फेक नहीं है रहाँ आए कुछ हो नहीं तुम ठीक हो ना सारे कि टो अगुंधि मेरी है मुझस्ञ गल्ती हुई थी यही बात में तुम्हें बताना चाहते थी ठीक है लेकिन यह जगह सही नहीं है बहार च यहां भी आ गया तु वो क्या है कहा था ना दस अजार दूंगा बस मुझे शांती से करने दे शांती से क्या करने दू तुझे कहा है तु है क्या लगता है चला गया तो इस भाई सहाब को रात में दिखता नहीं है हेलो हालो डिसीपी बोलो सीटी के बाहर एलको फैक्ट्री को पुलिस ने सराउंड कर लिया है तुझे पांच मिनट का समय दे रहा हूं आस पास एक भी पुलिस नहीं दिखनी चाहिए समझ क्या है हलो हलो है तुझे तुझे किढ्नाइब नहीं किया तो यह मेरा हाथ क्यों पकटती सर हमगाई एकन में नहीं सू एय आर ने जींगे तषिस आर ने किया ता एय तब लोग बाजी हमाट। साइड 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 सियरक वहां किसी को आरेस्ट मत करना यहां तो लेखिन क्यों सर जर्सट फॉलोब माइज ऑडर अबस्ट इवाधर दमीशन वोगिशण के शर्फिंगा यह क्या सब आप तो यह क्या सब जाओ सर इस ने जान यह चल ले रहा चल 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 थैंक यू वो सेफ के लिए अपने पास जरूर आएगा सब तयार रहना आगया सेफ कहां है सेफ कहां है स्प्रे कहां है अधित के नारायन की बेटी जानकी नारायन जिसका अपरन हुआ था वो अपसुदक्षित घर लोटाई है इस केस में जिन तीन लड़कों को अरेस्ट किया गया था वो निर्दोश पाए गये हैं और पुलिस ने उन्हें छोड़ दिया है लेकिन इसकी डैप के पीछे जो असली गुनेगार है वो अभी भी फरार है